आज का क्वेश्चन हमारा है the length and the breadth of a rectangle are 15 metre and 80 metre respectively, find it area and the length of diagonals. हमें पहले एरिया निकालना, एक रेक्टेंगल है हमारे पास। रेक्टेंगल क्या होता है, जिसकी टू साइड इक्वल होती है। ये रेक्टेंगल है, इसकी लेंथ कितनी है, 15 मीटर है और ब्रेथ कितनी है, 8 मीटर है। ठीक है, पहले तो हमें एरिया निकालना। तो एरिया क्या होता है, एरिया ऑफ द रेक्टेंगल क्या होता है, एरिया ऑफ द रेक्टेंगल क्या होता है, length into breadth, length into breadth. ठीक है, तो एल इंटू बी, तो ए इक्वल टू ए हमें कितना दे रखा, 15 दे रखा, एल सॉरी एल 15 दे रखा और ब्रेथ कितनी दे रखी, 8 दे रखी। तो हमारा कितना आ जाएगा, 15 एट जा कितना होता, एट फाइव जा, एट फाइव जा फोर्टी, एट वन जा एट और फोर ट्वेल्व, वन ट्वेंटी। ठीक है, तो एरिया तो हमारा निकल गए। लेकिन सेकंड में पूछ रहा है, सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है, ये क्या पूछ रहा, लेंथ ऑफ द डायगोनल्स। एक डायगोनल, ये इसको डायगोनल बोलते हैं। अगर हम देखेंगे तो ये, ये क्या होता है, डायगोनल्स होता है। ठीक है, एक रेक्टेंगल में दो डायगोनल्स होता है, हमें इसकी लेंथ निकालनी। ठीक है, तो अब इसकी लेंथ निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम अगेन फिर हमारा डायगोनल की लेंथ निकालने के लिए फॉर्मूला है क्या है, root L square plus B square. ठीक है, अगर देखा जाए तो ये एक रेक्टेंगल बन रहा। ठीक है, तो ये हाइपोटेन्यूज आ जाता है। ठीक है, ये ब्रेथ ये लेंथ हो जाती है। ठीक है, तो अगर हम इसके इससे निकालेंगे तो डी इक्वल टू एल हमारा कितना है, 15 का स्क्वायर और बी हमारा कितना है, 8 का स्क्वायर। तो डी इक्वल टू कितना आ जाएगा, 15 का स्क्वायर कितना, 15 को 2 बार मल्टीप्लाई करो तो 225 आता है। 8 को करेंगे तो 2 में 15 मल्टीप्लाई 15, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव और टू सेवन, वन फाइव जा फाइव और वन वन जा वन, फाइव सेवन ट्वेल्व और ये टू, टू ट्वेंटी फाइव है, एट को टू बार करेंगे सिक्सटी फोर। अब इनको अगर प्लस करेंगे फाइव और फोर नाइन, टू और सिक्स एट और ये two, two eighty nine, two eighty nine हमारा होता है सेवनटीन का स्क्वायर रूट। कितने का होता है, 17 का। ठीक है, ये।